हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज का वीडियो मोस्ट अवेटेड recipe के ऊपर था। जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियोस में बताया था कि tomato ketchup homemade हमने यूज़ किया है बच्चों के tiffin बॉक्स और लंच बॉक्स के लिए या फिर अदर डे के लिए भी जब भी आप बच्चों को देते हैं। तो आज हम घर पर tomato ketchup बनाएँगे, वो भी काफ़ी tasty और healthy भी। इस recipe को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग एक के जी टोमेटो ले लिया है और उसे पानी में थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालकर लगभग आधा घंटा छोड़ दिया था। इससे इसके ऊपर जो भी स्किन के ऊपर केमिकल्स होंगे या पेस्टिसाइड होगा वो एक हद तक निकल जाएगा। अब हम टोमेटो को इस तरीके से कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं एक जो टमाटर है उसके हमने लगभग छः से सात पीसेस कट कर लिए हैं। बहुत बारीक नहीं काटना है, थोड़े मोटे मोटे ही रखने हैं। तो ये टोमेटो हमने इस तरीके से कट कर लिया है। और इस recipe को बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, आप पूरा वीडियो देखिए अंत तक। तो यहाँ पर हमने एक पैन ले लिया है, एक कढ़ाई, और इसमें हमने जितने टोमेटो कट किए थे उसमें डाल देंगे। और हमने नमक इसमें ऐड किया है। लगभग मैंने छोटे चम्मच से, जो मसाला का चम्मच होता है, उससे लगभग तीन चम्मच नमक डाला है। अब हम इसमें क्या करेंगे, Ginger डालेंगे। तो Ginger के छिलके जो है इस तरीके से पील कर लेंगे और एक से डेढ़ इंच Ginger है जो हमने ले लिया है, और एक लेंगे Beatroot. इसे भी अच्छी तरह से पील करेंगे, इसके छिलके हम उतार लेंगे नाइफ से या पीलर से। तो ये देखिए मैंने इसे काट पील कर लिया है। अब इसे हम कट कर लेंगे। तो इसके भी छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे। ये हम इसमें ऐड करते हैं जिससे थोड़ा tomato ketchup का कलर आए और बढ़िया सा दिखे। तो मार्केट के केचप में कलर ऐड करते हैं और मैंने यहाँ पर कलर के लिए चुकंदर ऐड किया है। और हमने Ginger को भी कट कर लिया था, इसमें हम ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हम लो टू medium पे रखेंगे। अब हमने यहाँ पर गुड़ ले लिया है, तो गुड़ हम इस तरीके से काट लेंगे छोटे छोटे पीसेस में, और आधी छोटी कटोरी मैंने यहाँ पर गुड़ ऐड किया है। और यहाँ पे चिली पाउडर ऐड करेंगे, Red Chilli powder, और दो पिंच हमने काली मिर्च पाउडर ऐड किया है। इसे हम मिक्स करके कवर कर देंगे। पाँच मिनट के लिए हमने लो फ्लेम पर इसे कुक किया है। तो ये देखिए टोमेटो से पानी अच्छे से रिलीज़ हो चुका है। अब इसी पानी में ये कुक हो जाएगा। तो दोबारा भी हमने इसे कवर किया था तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर। अब ये देखिए हल्का सा सेमी थिक दिख रहा होगा। इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड करेंगे Vinegar. तो एक चम्मच, छोटा चम्मच हमने Vinegar ऐड किया है और इसे भी इसके साथ मिक्स कर लेंगे। Vinegar ऐड करने से थोड़ा सा लॉन्ग लास्टिंग होता है, थोड़ा ज़्यादा दिन तक टिकता है हमारा केचप और वो ख़राब नहीं होता है। अब इसे ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद मिक्सी जार में इसे डालेंगे और पीस लेंगे। मिक्सी जार में डालने से पहले आप इसे ठंडा ज़रूर कर लें, तो बीच बीच में हम देखते रहेंगे और इसका फाइन पेस्ट तैयार करेंगे।
तो इसका फाइन पेस्ट तैयार हो चुका है। अब हम इसे क्या करेंगे, एक बोल में एक छन्नी डालेंगे और छन्नी के ऊपर इसे डालकर छान लेंगे। जिससे क्या होगा, इसमें जो रेसे होंगे या टोमेटो के छिलके होंगे या Beatroot के कुछ अगर मोटे दाने हैं तो वो सारे हट जाएँगे। तो हमने और भी फाइन बनाने के लिए हमने इसे छान लिया और जो बचा उसे वापस से मिक्सी में डालकर पीस लिया है। और अब सेम प्रोसेस हम रिपीट करेंगे और इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो tomato ketchup इस तरीके से हम रेडी कर लेंगे। बहुत ही आसान है ये बनाना, आपने देखा होगा वीडियो में ये किस तरीके से हम लोगों ने इसे रेडी किया है। बहुत कम टाइम लगता है और मेहनत तो इसमें कुछ लगता ही नहीं है। अब हमने क्या किया, इसे एक जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो आप किसी एयर टाइट कंटेनर में इसे डालकर लिड लगाकर आप फ्रिज में रख सकते हैं और फ्रिज में रखने के बाद हम इसे कम से कम पंद्रह से बीस दिन तक कंज्यूम कर सकते हैं। तो देखा आपने कितना आसान recipe है ये और मार्केट के tomato ketchup से ये कई गुना ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो आप इस recipe को ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको ये कैसा लगा। मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ लाइक subscribe share जरूर कीजिए।